हेलो बच्चों, तो कैसे हो आप सब। और आज से हम लोग का एक नया सीरीज चालू हो रहा है क्लास 9th Selina का। जितना भी मैथ्स है, जिस तरीके से क्लास 10 का कवर कराया गया, बिल्कुल उसी तरीके से क्लास 9th वालों का भी सिलेबस कंप्लीट कराया जाएगा। इसलिए आप परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। 10 आते आते आपको ये नहीं लगेगा कि आप बहुत कमजोर हो और आपसे नहीं होगा। तो चालू करते हैं। क्लास 9 और 8 का जो पोर्शन है वो लगभग सेम है, क्योंकि क्लास 8 वालों को भी यही पढ़ना होता है, 9 वालों को भी यही पढ़ना रहता है। सेलिना की जो किताब है वो 8 और 9 दोनों के लिए सेम हो जाती है। और हम लोग आज शुरू कर रहे हैं ज्योमेट्री से। सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है ज्योमेट्री का। इसके पहले का शायद हो भी जाता है, लेकिन ज्योमेट्री वाले पोर्शन में बहुत बच्चे क्या होते हैं, फंसते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। हमारा आज का जो टॉपिक है वो है ट्रायंगल्स, और जो कि है तो बहुत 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 ही आसान भी है, इंपॉर्टेंट भी है। बात करते हैं ट्रायंगल्स के बारे में। टॉपिक हमारा रहेगा कॉन्ग्रुएंसी ऑफ ट्रायंगल्स है क्या। तो कॉन्ग्रुएंसी का मतलब पहले समझते हैं, उसके बाद हम आपको आपसे बात करते हैं आगे। देखो, हिंदी में इसको हम लोग बोलते हैं सर्वांग समता, मतलब सर्व अंग समान। इसका मतलब every parts are same, simple सा मतलब है। मान लो हमारे पास भी ये एक ट्रायंगल है, सपोज, हाँ, ये 6 सेंटीमीटर है, ये 6 सेंटीमीटर है, ये भी 6 सेंटीमीटर है। आप बोलोगे सर सारा साइड बराबर है, इक्विलेटरल ट्रायंगल हमको पता है, ठीक है। आगे देखो, ये भी हमारे पास में 6 सेंटीमीटर, 6 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर का साइड दिया हुआ है। हम आपसे बोले इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल में क्या डिफरेंस है, तो आप बोलोगे सर कोई डिफरेंस नहीं है। बिल्कुल किसी को कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इस साइड को ऐसे पलट के नहीं, अगर हम ऐसे पलट के रख लें, ये 6 सेंटीमीटर हो जाए, ये 6 सेंटीमीटर हो जाए, ये 6 सेंटीमीटर हो जाए। अब इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है? आप बोलोगे सर कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों सेम है। क्यों भाई, क्या किया, ये ऐसे था इसको ऐसे कर लिया, क्लियर, ये ऐसे था इसको ऐसे कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बात समझ रहे हो, एकदम आसानी से समझ में आ रही। मतलब यही ट्रायंगल ये वाला है, ये वाला ट्रायंगल ये वाला है, मतलब अगर हम बताएं दोनों ट्रायंगल क्या है, सेम है। अगर दोनों ट्रायंगल सेम है तो डेफिनेटली जो पार्ट्स हैं, देखो ये वाला इसके बराबर है, ये वाला इसके बराबर है, ये वाला इसके बराबर है, क्योंकि यहाँ ऑल are equal तो ज्यादा समझ में नहीं आएगा आपको, लेकिन आपको समझाएंगे। तो कॉन्ग्रुएंट, इन दोनों को हम आपस में बोलेंगे कि ये कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल है। कॉन्ग्रुएंट का मतलब अगर एक को दूसरे के ऊपर एग्जैक्ट रखे घुमा फिरा के, तो वो एक के ऊपर एक आ जाएगा। जैसे हम आपको समझाएं, अगर मान लो ये एक मार्कर है, ये एक मार्कर है, इसको इसके ऊपर रखे, एग्जैक्ट फिट नहीं हुआ। अगर इसको घुमा के हम इसके ऊपर रख लें तो ये होगा एग्जैक्ट फिट। इसको हम बोलेंगे कॉन्ग्रुएंट, क्योंकि जब भी दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होगा, याद रखना, जब भी दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होगा तो उसका जो क्रॉस्पॉन्डिंग साइड है और जो क्रॉस्पॉन्डिंग एंगल है वो इक्वल हो जाएगा। इसके बारे में भी बात करना, आज के क्लास में हम लोग केवल इंट्रोडक्शन करेंगे। अगर आपको समझ में आता है तो आप इसको स्किप करें, जहां पे प्रॉब्लम्स है वहां से आप क्या करें, स्टार्ट कर लें। चलिए मिटाएं इसको, आगे बढ़ें। देखो ठीक, मेरे ख्याल से एक ब्रीफ एग्जांपल आपको समझ में आ गया। आगे सुनिए, आगे ये सुनो ध्यान से देखो। तो कैसे पता चलेगा कि दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है कि नहीं। अब मान लो जैसे ये हम आपको बताएं एक फिगर, एक ये है और इस बार एक कुछ ऐसा फिगर दिया हुआ है। तो रियल लाइफ में देखो, रियल लाइफ में क्या था, इसको और मार्कर को घुमाना, मतलब इस मार्कर और इस मार्कर को घुमा लेना आसान था, सेट कर लेंगे एक के ऊपर एक घुमा के। कॉपी पे कैसे घुमाओगे, इसको घुमा पाओगे कॉपी पे कि इसके ऊपर सेट कर पाएंगे? नहीं। मतलब कॉपी पे या जो ग्राफ में दिया हुआ रहेगा उसको एक दूसरे के ऊपर घुमा के सेट करना थोड़ा मुश्किल है। ध्यान से सुनिए मेरी बात को कि कॉपी पे और जो ग्राफ में या कॉपी पे जो दिया हुआ दो फिगर है उसको घुमा फिरा के सेट करना मुश्किल है। अब कैसे, तो उसके लिए कुछ आपके पास में रूल दिया हुआ है जिससे आपको पता चलेगा कि कौन कॉन्ग्रुएंट है और कौन नहीं है। उससे पहले कॉन्ग्रुएंट का जो सिंबल होता है वो कुछ इस तरीके से होता है, दो बराबर, उसके ऊपर ये टेढ़ा एस टाइप का, ठीक है। मतलब अगर ए बी के कॉन्ग्रुएंट है तो हम इसको ऐसे लिखेंगे, मतलब कॉन्ग्रुएंट का मतलब तो हम आपको बता दिए ना, ये घुमा फिरा के अगर रखे तो एक दूसरे के ऊपर, मतलब एग्जैक्ट समझ लो कि ये किसी और आसन में, ये किसी और आसन में, पर है दोनों एक ही। क्लियर। हम ऐसे खड़े हो, हम ऐसे खड़े हो, हाँ हम ऐसे खड़े हो, पर हैं हम ही, ठीक है, सीधी सी बात है। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए बात करते हैं, ठीक है। तो हमारे पास कुछ रूल है, क्या रूल है देख लो, ठीक है। रूल्स फॉर कॉन्ग्रुएंसी, पहला नंबर जो रूल होगा ये होगा SSS, दूसरा नंबर जो होगा ये होगा SAS, तीसरा नंबर जो होगा वो होगा AAS, चौथा नंबर जो हमारे पास में होगा वो होगा ASA, और जो पांचवा नंबर हमारे पास में होगा वो होगा RHS। ये पांच नियम ऐसा है जिससे आप कोई भी दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होगा आपस में कि नहीं होगा उसके बारे में आप क्या करोगे, बता पाओगे। ये पांच नियम है, क्या क्या है जल्दी से देखो। SSS का मतलब होता है side side side, SAS का मतलब होता है सास, सास नहीं, साइड एंगल साइड, ठीक है। AAS का मतलब क्या होता है, एंगल एंगल और साइड, ठीक है। ASA का मतलब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एंगल, ये होगा साइड और ये होगा एंगल। RHS का मतलब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा राइट एंगल, ओके। इसके बाद होगा हाइपोटेनियस, ओके। इसके बाद क्या होगा, साइड, ठीक है। सबकी फुल फॉर्म लिख दिए। ये पांच ऐसा है जो आपको याद रखना है, ये पांच ऐसी चीजें हैं जिनके बिना आप कॉन्ग्रुएंट को प्रूफ नहीं कर पाओगे। ये अभी काम आएगी, 10 में काम आएगी, उसके बाद काम नहीं आएगी, उसके बाद आपका कहानी खत्म, मतलब आपके सिलेबस की कहानी खत्म, ये फिर आपको परेशान नहीं करेगा। चलिए पांच एक एक करके सबको देखते हैं, अच्छे से देखते हैं, क्लियर, ओके, बढ़िया। चलिए tata, bye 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 bye, बढ़िया। आगे देखो, सपोज ये हमारे पास ट्रायंगल है, ये है ए, ये है बी, ये है सी, और ये हमारे पास ट्रायंगल है, ये है पी, ये है क्यू, ये है आर, ये है 5 सेंटीमीटर, ये वाला साइड दिया हुआ 5 सेंटीमीटर, ठीक है, ये है 6 सेंटीमीटर, ये वाला दिया हुआ 6 सेंटीमीटर, ये 7 सेंटीमीटर, ये भी दिया हुआ 7 सेंटीमीटर। बात को समझिए, पहला जो रूल था वो था एस एस एस। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है साइड साइड और साइड, साइड साइड और साइड, साइड साइड और साइड, ठीक है। तू साइड जा रे, तू साइड जा रे, कुछ इस तरह का चीज यहाँ पे आपको दे रखा है। फिलहाल तो ये बताओ, ये दोनों ट्रायंगल हम बोलेंगे सेम है। कैसे सेम है? इसको घुमाओगे फिराओगे कुछ ऐसा ही मिल जाएगा, इसको घुमाओगे फिराओगे कुछ ऐसा ही मिल जाएगा। लेकिन तुम बोलोगे सर यहाँ कैसे घुमाए, तो यहाँ हम चेक करेंगे। साइड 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 का मतलब होता है एक ट्रायंगल का पहला साइड दूसरे ट्रायंगल के किसी साइड के बराबर होगा, फिर अगले साइड का मतलब है उसी ट्रायंगल का कोई और साइड उसके किसी और साइड के बराबर होगा, इसी ट्रायंगल का कोई और साइड या बचा हुआ साइड उसके बचे हुए साइड के बराबर होगा। का मतलब ये कि इस ट्रायंगल का ध्यान से देखना, ये वाला साइड इस ट्रायंगल के इस साइड के बराबर है, इसका ये वाला साइड इसके इस साइड के बराबर है, इसका ये वाला साइड इसके इस साइड के बराबर है। कोई दिक्कत नहीं है भाई, साइड इसके बराबर, ये साइड इसके बराबर, ये वाला साइड इसके बराबर। तो साइड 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 से अगर ऐसा कहीं क्राइटेरिया आपको मिल जाए तो ये दोनों ट्रायंगल क्या होगा, कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। आप देख लो, ठीक है, इसका ये साइड इस साइड के बराबर, इसका ये साइड इस साइड के बराबर, इसका ये वाला साइड इस साइड के बराबर। हम ये नहीं बोलेंगे कि इस ट्रायंगल का पहला साइड इस ट्रायंगल के पहले साइड के बराबर है। भाई हो सकता है कि कोई बच्चा इसको पहला पकड़ रहा है, कोई बच्चा इसको दूसरा पकड़ ले, बात को समझो। हो सकता है कोई बच्चा इसको पहला पकड़ रहा है, कोई बच्चा दूसरा पकड़ ले। इस केस में हम बोलेंगे क्रॉस्पॉन्डिंग साइड क्रॉस्पॉन्डिंग साइड के बराबर है। मतलब इस ट्रायंगल का जो साइड है इसके क्रॉस्पॉन्डिंग साइड आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। आइए क्या है कहानी, ध्यान से सुन लो। कहानी ये कि इसका BC इसके किसके बराबर था, RQ के बराबर था, हाँ यही था ना। इसका AC किसके बराबर था, इसके AC 6 है ना, इसके PQ के बराबर था। इसका AB किसके बराबर था, इसके RP के बराबर था। यही चीज तो यहाँ पे लिखी हुई है, है ना, यही चीज तो लिखी हुई है ना। अब लिखने का तरीका ये, कोई बच्चा बोल देगा सर ये और ट्रायंगल PQR congruent हो गया, ठीक है, ऐसे लिख देगा वो। पर एक चीज आपको याद रखना है कि इसका जो ये नेमिंग है ना ये बहुत जरूरी है। इसका ये जो नेमिंग है ना ये बहुत जरूरी। क्यों जरूरी, हम आपसे अभी एकदम 2 मिनट में आपको स्पष्ट रूप से बता दे रहे हैं, एकदम क्लियर कर रहे हैं। ये नेमिंग बहुत जरूरी है। क्यों बहुत जरूरी है, ध्यान से सुनो। देखो भाई इसका इंट्रोडक्शन बहुत जरूरी है। मैंने बताया, ध्यान से सुनना, व्हेनेवर, याद कर लो, नोट कर लो, whenever two triangles are congruent then their corresponding sides are equal and Corresponding angles are equal. इसका मतलब क्या है, इसका मतलब पहले समझते हैं, ठीक है, इसका मतलब पहले समझते हैं। मान लो थोड़ी देर के लिए यही चीज दिया हुआ है, थोड़ी देर के लिए ये चीज दिया हुआ है, ठीक है, अभी यहां भूल जाओ थोड़ी देर के लिए, यानी कि triangle ABC congruent triangle PQR ऐसा कुछ दिया हुआ है, ठीक है। तो इसका मतलब है ये जो AB है ना ये PQ के बराबर होगा, देखो AB बराबर PQ, ये जो BC है ना ये QR के बराबर होगा, ये जो BC है ये QR के बराबर हो गया, और ये जो AC है ना ये PR के बराबर होगा, AC बराबर क्या हो गया PR। Angle A बराबर होगा एंगल P के, एंगल A equal to हो जाएगा एंगल P, angle B बराबर होगा एंगल Q के, angle B equal to angle Q, और एंगल C बराबर हो जाएगा एंगल R के, angle C equal to angle R। अब बताओ हमको, ठीक है, AB PQ के बराबर होना चाहिए, ठीक है, पर PQ के बराबर AC है, AB नहीं है। बात को समझिए, अगर तुम इस ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट तो हो गया साइड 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 से, ये कंफर्म है, लेकिन अगर इसका नाम ऐसा लिखते हो तो ये निकलता, ये नहीं निकलता। इसलिए आप जो कर रहे हो, जो उसका नाम जब करोगे तो इन दोनों को सही तरीके से करना होगा। यही चीज हम आपको समझाना चाह रहे थे। फिर से एक दूसरा एग्जांपल ले लो, समझने के लिए एक दूसरा एग्जांपल ले लो ताकि क्लियर हो जाओ, ठीक है, समझने के लिए एक दूसरा एग्जांपल ले लो ताकि क्लियर हो जाओ। अगेन देख लो, देख लो, देख लो। मान लो ऐसा कुछ दिया हुआ है, ट्रायंगल PQR congruent दे दिया है ट्रायंगल SPT, तो याद रखना ये वाला साइड इस साइड के बराबर होगा, PQ बराबर किसके होगा, SP के। सबके लिए यही चीज इस्तेमाल करेंगे। हाँ, QR बराबर हो जाएगा किसके, PT के, PR बराबर हो जाएगा किसके, PR बराबर हो जाएगा ST के। भाई पहला इसके, अगला इसके, और ये बचा हुआ इसके, और कौन सा एंगल, एंगल P बराबर क्या हो जाएगा एंगल S, angle Q बराबर क्या हो जाएगा एंगल P, angle R बराबर क्या हो जाएगा एंगल T। किसी को कोई दिक्कत नहीं है, किसी को कोई दिक्कत नहीं है, किसी को यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। कहानी समझ गए ना, क्लियर हो? तो क्योंकि अच्छा ये जो नेम हम करेंगे ना, ये नेमिंग ऐसे ही होना चाहिए कि ये साइड उसी से निकल के चला है। अब ध्यान से सुनो, थोड़ी देर के लिए भी इसको हम मिटा देते हैं। अब सुनो यहाँ पे तो हम ऐसे करते हैं ना, आप बोलोगे सर अब ये तो कंफ्यूजन है, ये दिया हुआ तो नाम कैसे लिखे कि सारा साइड निकला है, हम आपको बताते हैं। देखो यहाँ कोई एक साइड पकड़ लो, BC पकड़ा, ठीक है, BC के बाद A पे चलेगा, यानी कि ट्रायंगल BC है। ध्यान से देखना, BC पकड़ा, BC के बाद A पे चले गए। अच्छा BC के बराबर यहाँ पे क्या था, QR या RQ, पर 5 के बाद यहाँ पे 6 पे गए हो तो 5 के बाद यहाँ 6, देखो 5 के बाद 6 पे गए हैं तो 5 के बाद यहाँ भी 6 पे आएंगे, यानी कि क्या होगा, नेमिंग कैसे होगा पता है भाई, BC के बाद आप A पे चले गए, इधर चाहे तुम इधर से घूमो इधर से घूमो, उससे फर्क नहीं पड़ता। चलो हम इधर से घूमे, BC के बाद A पे गए, ठीक है, 5 के बाद 6 पे, तो 5 यहाँ है, 5 के बाद 6 पे, यानी कि RQP, यानी कि ट्रायंगल क्या RPQ, ये कॉन्ग्रुएंट होगा, ये कॉन्ग्रुएंट होगा। अब देख लो BC RP के बराबर है, BC कहां गलत कर दिए हैं, सॉरी RQP होगा, RQP होगा, ठीक है। BC RQ के बराबर है, ठीक है। CA, ये CA किसके बराबर है, QP के, QP के बराबर है, ठीक है। और जो बचा हुआ BA है, जो BA बचा हुआ है, ये वाला BA बचा हुआ है, वो किसके बराबर है, RB के बराबर है। आ गया ना। अच्छा कौन सा एंगल किस एंगल के बराबर होगा, आप बोल दोगे यहीं पे कि एंगल B बराबर क्या हो जाएगा, एंगल R, यहीं पे बता दोगे आप, एंगल B बराबर क्या होगा, एंगल R, angle C बराबर क्या होगा, एंगल Q, angle A बराबर क्या होगा, एंगल P होगा। होगा कि नहीं होगा, यस और नो होगा। शंभू जय भोलेनाथ, एकदम होगा, किसी को यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर हो पूरी तरीके से। कोई दूसरा बच्चा इसको इस तरीके से नहीं लिखेगा, वो बोलेगा सर हम BC नहीं पकड़ के हम AB पकड़ ले, तुम्हारी मर्जी। वो अरे इस ट्रायंगल में वो कुछ भी पकड़ सकता है, मान लो ट्रायंगल वो पकड़ ले ABC, तो अब इसके बराबर क्या लिखना होगा आपको, अगर हम चेक करने के लिए बोले इसके बराबर, वो नाम पता है BCA उसको अच्छा नहीं लग रहा तो वो बोलेगा BCA नहीं करेंगे, तो भैया वो ABC नाम ABC करेगा, तो ABC यानी कि AB के बराबर 7 सेंटीमीटर यहाँ ये, अब ABC 7 के बाद 5 पे आया, 7 के बाद 5 पे, यानी कि PRQ यहाँ पे क्या हो जाएगा, PRQ। देखो अब तुमको ये लिखने की जरूरत नहीं है, एंगल B angle R के बराबर, ठीक है, एंगल C angle Q के बराबर, ठीक है, एंगल A angle P के बराबर, ओके। और क्या है, और क्या है, AB बराबर किसके है, PR के। हाँ हाँ यहाँ तो निकाले ना, AB बराबर किसके था, AB बराबर किसके, PR के, BC बराबर किसके, RQ के। हाँ मतलब मेरा आप समझ रहे हो कि नेमिंग भी आपको उसी हिसाब से करना है कि उसका क्रॉस्पॉन्डिंग साइड और एंगल क्या हो, बराबर हो। ये तो पहला था साइड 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 वाला, ये चीज आप यहाँ पे याद रखोगे, बहुत जरूरी है, इसलिए हम इसको पहले ही क्या किए बता दिए। साइड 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 में क्या था, क्रॉस्पॉन्डिंग साइड्स आपस में क्या होता है, बराबर होता है, ट्रायंगल क्या होता है, कॉन्ग्रुएंट हो जाता है। मिटा रहे हैं इसको, अगला देखो, नेक्स्ट नेक्स्ट मैं आई तू आया, हाय हाय। चलो अगला देखो, नेक्स्ट नेक्स्ट क्या है, सेकंड साइड एंगल साइड। अच्छा साइड एंगल साइड में क्या था, साइड बीच में एंगल और साइड, मतलब दो साइड के बीच में एंगल होगा, याद रखोगे, दो साइड के बीच में एंगल होगा। अब एक ट्रायंगल ऐसा है, हाँ ये ट्रायंगल है ए, ये ट्रायंगल है बी, ये ट्रायंगल है सी, और एक ट्रायंगल ऐसा है। ध्यान से सुनना, ये है पी, ये है क्यू, ये है आर। हम बोलते हैं ये साइड इस साइड के बराबर है, ये वाला साइड इस साइड के बराबर है, तो इन दोनों के बीच का ये वाला एंगल, हाँ इन दोनों के बीच का इस एंगल के बराबर होगा। फील करो, एक साइड ये, एक साइड ये, एक साइड ये, एक साइड ये, तो साइड के बीच एंगल फंसेगा ना, इन दोनों साइड के बीच ये एंगल, इन दोनों साइड के बीच ये एंगल। क्लियर हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब ध्यान से सुनो, नेमिंग करना है ना भाई, कर, अरे एग्जांपल लेना ले लो, हम इसको 5 सेंटीमीटर दे दिए, इसको 6 सेंटीमीटर दे दिए, इसको 5 सेंटीमीटर दे दिए, इसको 6 सेंटीमीटर दे दिए, ये 60 डिग्री है, ये भी 60 डिग्री है। कौन सा ट्रायंगल किस ट्रायंगल के कॉन्ग्रुएंट होगा, बाय नेम आपको लिखना है। तो हम यहीं से पकड़ लेते हैं, इसमें कुछ भी पकड़ दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है। ACB पकड़ लिए, ट्रायंगल ACB, इसमें कौन सा ट्रायंगल आएगा, ताकि कॉन्ग्रुएंट हो जाए। कैसा आएगा, कौन सी तरफ से आप लिखोगे, तो देखो AC के बराबर क्या था, AC के बराबर ये वाला था। इसके बाद 6 के बाद 5 की तरफ घूमे हो, <laughs> AC भी ऐसे ही घूमे ना, 6 के बाद 5 की तरफ, ठीक है। तो यहाँ 6 के बाद 5 की तरफ, यानी कि PRQ, यानी कि PRQ। अब तुम देख लो एंगल C angle R के बराबर था, एंगल C angle R के बराबर है। क्लियर? कौन सा साइड की साइड के बराबर था, ध्यान से सुनना, कौन सा साइड की साइड के बराबर था, AC बराबर किसके, PR के है। फिर BC बराबर किसके, BC बराबर किसके, QR के, QR के है। और जो बचा हुआ साइड है वो आपस में ऐसे ही बराबर हो जाएगा। आप बोलोगे सर ये साइड क्या इसके बराबर होगा, हो जाएगा, हो जाएगा, यही है, हो जाएगा। ये एंगल इस एंगल के बराबर है, ठीक है, एंगल सी एंगल are के बराबर है, एंगल ए एंगल पी के बराबर होगा, ठीक है, ये एंगल इस एंगल के बराबर होगा और ये वाला इसके बराबर होगा, क्योंकि ये दोनों ट्रायंगल्स क्या है, सेम ही तो है, ठीक है। इसी को हम बोल रहे हैं, पता है क्या, congruent parts of congruent triangle are also, sorry, corresponding parts of congruent triangle are also congruent. हम बार बार इस्तेमाल कर लेंगे, पता है क्या, CPCT, CPCT का फुल फॉर्म क्या होगा, corresponding parts of congruent triangle are equal, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। साइड एंगल साइड आपको समझ में आ गया, ठीक है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं ताकि और अच्छे से क्या हो, क्लियर हो जाओ। चलिए, शुरू किया है शुरू गर्दा करना है, शुरू किया है गर्दा करना है। चलो अब हम बात कर लेते हैं दूसरे एग्जांपल की। मान लो ये 60 डिग्री है, ठीक है, ये है P, ये है Q, ये है R, ये साइड इस ट्रायंगल में, ठीक है, इस साइड के बराबर हो, हाँ, और ये वाला साइड इस साइड के बराबर और ये 60 डिग्री का हो, हाँ, ये है T, ये है S, ये है U। अब ध्यान से देखो, हाँ, UST, मान लो UST है, ठीक है, UST है, इसको हम P मान ले। क्या ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है? पहले चेक करो, ये साइड इस साइड के बराबर है, बिल्कुल, ये साइड इस साइड के बराबर है, दोनों के बीच का एंगल इन दोनों के बीच के एंगल के बराबर है, हो गया साइड एंगल साइड। नेमिंग कैसे करोगे, बस यही चीज है, नेमिंग कैसे करोगे तो यहीं से घूम लो ना, यहां से इस पे आए, इस पे चले गए, यानी कि आर के बाद क्यू पे, फिर पी पे आए। अब आर के बाद क्यू पे, इसके बराबर क्या था, ये था, इसके बाद इधर घूमेंगे, मतलब STU, यानी कि STU, ये ट्रायंगल क्या हो गया, कॉन्ग्रुएंट हो गया। क्लियर हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। प्रैक्टिस करते करते प्रैक्टिस हो जाएगा, परेशान बिल्कुल भी मत हो, हम लोग प्रैक्टिस करेंगे तो प्रैक्टिस हो जाएगा, ठीक है, प्रैक्टिस करते करते हो जाएगा, so don't take tension, okay. चलिए आगे बढ़ते हैं, क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा हम तुमसे पूछ लें, ठीक है, ये साइड इस साइड के बराबर है, ये साइड इस साइड के बराबर, बीच का एंगल है, और कौन सा एंगल किस एंगल के बराबर होगा, तो वो आपको पता है, इसके नाम से ही पता चलेगा। जब तक आप ये नहीं लिखोगे जब तक आप ये नहीं लिखोगे आप कोई दूसरी चीजों के बारे में बता नहीं पाओगे, ठीक है। जैसे R बराबर हो जाएगा S, R कहाँ है, ये एंगल इस एंगल के बराबर होगा, मतलब ये वाला एंगल इस एंगल के बराबर हो जाएगा। एंगल Q T के बराबर था, ये Q है, ये तो T के बराबर है ही, ठीक है। एंगल P U के बराबर हो जाएगा, एंगल P किसका है, हाँ U के बराबर हो जाएगा। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। अब साइड तो आपको पता है, हमको बताने की जरूरत नहीं है, मतलब नाम सबसे इंपॉर्टेंट क्या है आपका नाम। अगर कॉन्सेप्ट बनाना है नाइन्थ में तो जरूर बनाओ, ठीक है, अदरवाइज चलिए side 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 angle side. तीसरा क्या था, तीसरा क्या था, एंगल एंगल साइड, यानी कि एंगल एंगल और क्या साइड, मतलब दो कंजिक्यूटिव एंगल उसके बाद का साइड। यानी कि फिगर मान लो अगर एग्जांपल में पकड़े तो ये एंगल अगर 30 डिग्री है, ये एंगल अगर 60 डिग्री है, तो एंगल एंगल के जस्ट बाद वाला साइड ये साइड, या एंगल एंगल के जस्ट बाद वाला साइड ये साइड। दूसरा फिगर आपके पास ऐसे आएगा अगर हम बात कर लें, ठीक है, ध्यान से देखना। ये आपके पास में है 30 डिग्री, ओके, ये आपके पास में 60 डिग्री और ये वाला side, angle angle side, angle angle side, ऐसा चलेगा। इसका नाम रखना है A B C, इसका नाम रखना है P Q R, ऐसा, ठीक है। ध्यान से सुनो, ये है Q, ये आपके पास क्या हो गया, R हो गया, ये आपके पास में यहाँ पे क्या था, C। मतलब दो एंगल जस्ट अगला साइड या दो एंगल जस्ट अगला साइड, क्या ये दोनों फुलफिल कर रहा है, यस और नो? क्या ये दोनों फुलफिल कर रहा है, यस और नो? चेक करते हैं। चेक ये करते हैं भाई, ये एंगल 30 डिग्री है, ये 60 डिग्री है, 30 के बाद 60, 60 पे गए, उसके बाद ये वाला साइड, ठीक है। अच्छा, ये एंगल 30 है, 30 के बाद 60 पे फिर ये वाला साइड बिल्कुल फुलफिल कर रहा है। कैसे लिखेंगे, लिखना है तो एंगल ए बराबर क्या, एंगल क्यू, हम स्टेटमेंट भी बताएंगे। एंगल पी बराबर क्या हो जाएगा, सॉरी ए के बाद बी पे गए ना, तो एंगल बी बराबर क्या होगा, एंगल पी, ठीक है। उसके बाद ये साइड कौन सा, BC, और यहाँ पे कौन सा साइड था, PR। किसी को कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर हो पूरी तरीके से। आगे सुनो, नेमिंग करना है तो नेमिंग कैसे करोगे, नेमिंग कैसे करोगे, angle angle side, angle angle side से नेमिंग कैसे करोगे, ए बी फिर सी पे, यानी कि triangle A B C congruent हो जाएगा ऊपर। हाँ, तो इसके बराबर क्या था, ये, यानी कि क्यू पी आर, ये वाला। किसी को कोई दिक्कत नहीं है मेरे प्यारे बच्चों, इंट्रोडक्शन है, लंबा होगा, ठीक है, आप इतिहास पलट के मेरे वीडियो का देख लो, ठीक है, लंबे लंबे वीडियो बनी है, हाँ, लेकिन कॉन्सेप्ट वाली बनी है, जब तक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा तब तक कुछ भी क्लियर नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसी को कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक, किसी को यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट, ठीक। इसके बाद हमारे पास जो चौथा है वो पता है एंगल साइड एंगल है। इसका मतलब क्या है, दो एंगल के बीच का, इसको पहले ऐसे लिख लो, ASA, यानी कि एंगल साइड एंगल, यही ना, एंगल साइड एंगल, दो एंगल के बीच का साइड। अब ये ट्रायंगल है, ये और ये वाला एंगल पकड़ते हैं तो ये साइड पकड़ना होगा, ठीक। अब ये वाला है, मान लो ये वाला और ये एंगल पकड़ते हैं तो इन दोनों के बीच का ये वाला साइड पकड़ना होगा। A B C, ये है P, ये है Q, ये है R, कुछ ऐसा होगा, ठीक है, कुछ ऐसा होगा। अब समझना, थोड़ा ध्यान देना, ठीक है, थोड़ा ध्यान देना। ये एंगल इस एंगल के बराबर है, ये एंगल इस एंगल के बराबर है, ये साइड कैसे पता चल रहा है कि सर ये इसके बराबर है? ये वाली लाइन देख रहे हो ना, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन, ये एक लाइन है, ये एक लाइन है, ये दो लाइन है, ये दो लाइन है, ऐसे ही पता चल रहा है, ठीक है। यहाँ पे वैल्यू नहीं लिख रहे हैं तो पता ऐसे ही चल रहा है, ये वाला इसके, ये वाला इसके और बीच का साइड, बीच का साइड। क्लियर और नॉट? बिल्कुल क्लियर, ठीक है, किसी को कोई दिक्कत नहीं। नेमिंग कैसे करेंगे, चलो इधर से ही घूम जाओ। ट्रायंगल ABC congruent, यहाँ पे क्या ए के बराबर क्या था, Q, उसके बाद P फिर R, यानी कि Q P R। अब देख लो एंगल ए क्यू के बराबर हो जाएगा, एंगल बी पी के बराबर होगा, एंगल सी आर के बराबर होगा, ये साइड इस साइड के बराबर होगा, ये वाला साइड इस साइड के बराबर होगा और ये वाला साइड इस साइड के बराबर होगा। कहानी समझ में आ रहा है बहुत अच्छे से, किसी को यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर हो पूरी तरीके से, ठीक है। अगर क्लियर हो तो लाइक शेयर और कमेंट कर देना बच्चों, ठीक है। क्लियर और नॉट, एक और चीज हम बता रहे हैं, ठीक है, आपका शेयर करना आप जैसे बहुत सारे बच्चों का क्या करेगा, हेल्प करेगा, जिनको 10 आते आते बहुत परेशानी होती है मैथ में। I promise 9th अगर आपका बहुत अच्छा हो गया तो 10th में एकदम कहीं नहीं गया आपका 110%, ठीक है, कहीं नहीं जाएगा, मतलब 10% मेरी तरफ से रख लो आप, ठीक है, बाकी मैथ्स वाले आपको 10% एक्स्ट्रा दे देंगे, ठीक। क्लियर हो, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक और अगर इसमें एग्जाम्पल लेना है तो एक एग्जाम्पल आप ऐसा और ले सकते हो। ये मान लो 4 सेंटीमीटर है, ये भी मान लो 4 सेंटीमीटर है, ठीक है। और एक और आप एग्जाम्पल ऐसा रख सकते हो, ये 90, ये 4 सेंटीमीटर है, ये 4 सेंटीमीटर है, ये है ए, ये है बी, ये है सी, ये है पी, ये है क्यू, ये है आर। अब तो तुम देख के ही बता दोगे कि ये दोनों ट्रायंगल क्या है, सेम है, कॉन्ग्रुएंट है। हाँ कैसे, ये साइड इस साइड के बराबर, ये वाला साइड इस साइड के बराबर, बीच का एंगल हो गया ना। यहाँ 4 की जगह पे मान लो 6 सेंटीमीटर अगर कर दें, हाँ, और यहाँ 4 की जगह पे अगर 6 सेंटीमीटर कर दें, तब ये वाला इसके बराबर, ये वाला इसके बराबर, बीच का एंगल बराबर, यानी कि इस ट्रायंगल में घूम जाए PQR, यहाँ पे क्या हो जाएगा, PQ के बराबर क्या था यहाँ पे ये, और 4 के बाद 6 पे, यानी कि CBA घूमेंगे यहाँ पे, CBA। किसी को कोई दिक्कत नहीं है, ठीक, इसमें किसी को कोई परेशानी नहीं है। अगर इसमें किसी को कोई परेशानी नहीं है तो बढ़िए एक आखिरी, उसके बाद कुछ क्वेश्चंस आप मेरे करेंगे, फिर आप किताब से करेंगे, और किताब वाली तो खैर सीरीज ही बनेगी, इसलिए परेशान बिल्कुल भी होना नहीं है। चलिए एक आखिरी हमारे पास में पता है क्या, लास्ट हमारे पास में जो पांचवा है वो है हमारे पास में RHS। RHS ये क्या है, ये है, इसका फुल फॉर्म होता है राइट एंगल, ठीक है, हाइपोटेनियस और साइड। मेरी स्पेलिंग गलत हो तो परेशान मत हो। इसके बारे में हम थोड़ा बता देते हैं। ये हमारे पास राइट एंगल है, याद रखिए, आपको फिर से काम आएगा ट्रिग्नोमेट्री में, ठीक है। पहले हम बता रहे हैं राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है, एक एंगल 90 होगा, मान लो ये 90 है, और आप याद रखना जो 90 डिग्री का है इसके जस्ट अपोजिट जो होगा वो होगा हाइपोटेनियस, ठीक, जस्ट अपोजिट 90 के जस्ट सामने वाला ये, तो ये हाइपोटेनियस, या हम लोग ऐसे भी बोलते हैं हाइपोटेनियस जो है वो टेढ़ी लाइन है, क्या बोलते हैं, हाइपोटेनियस जो है वो टेढ़ी लाइन है, ठीक है। अच्छा मान लो अगर ये वाला तुम पकड़ रहे हो एंगल, अगर इस एंगल से बात कर रहे हैं, इस एंगल से बात कर रहे हैं, तो एंगल के जस्ट अपोजिट वाला ये परपेंडिकुलर होगा। जो एंगल पकड़ रहे हो यहाँ पे लिख दे रहे हैं, जिस एंगल की बात करोगे उसके जस्ट अपोजिट वाला परपेंडिकुलर होगा। हाँ, अगर ये पकड़े तो इसके सामने वाला ये परपेंडिकुलर होगा, और अगर ये एंगल पकड़े तो इसके सामने वाला ये परपेंडिकुलर होगा। जो परपेंडिकुलर हो गया, अब जो बच गया ना, ठीक है, rest side is consider as base. भाई ये पकड़े, थोड़ी देर के लिए इसको बोलो, ये पकड़े, इसके सामने वाला ये परपेंडिकुलर, तो ये बेस हो गया, ये हाइपोटेनियस हो गया। क्लियर हो, कोई दिक्कत नहीं है। ध्यान से देखना हमने क्या बताया, हमने ये बताया कि 90 के सामने वाला हाइपोटेनियस, ओके, जो एंगल पकड़े उसके सामने वाला परपेंडिकुलर, ठीक है, और जो बच गया वो बेस। अगर ये पकड़ते तो ये परपेंडिकुलर और ये बेस हो जाता, ठीक। इसी में देखो बच्चों, कंफ्यूज मत करो, ये 90, 90 के सामने वाला हाइपोटेनियस, अगर ये एंगल पकड़ते तो ये परपेंडिकुलर और ये क्या होता, base. Rest side is consider as base. Clear हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब सुनो सुनो, राइट एंगल हाइपोटेनियस में क्या होगा, राइट एंगल तो होगा, ठीक है, हाइपोटेनियस होगा और कोई एक साइड या परपेंडिकुलर या बेस, मतलब यही दो हम पकड़ते हैं, आपको यही दो पकड़ते हैं, ध्यान से देखना। ये 90 डिग्री, ये है ए, ये बी, ये सी, ये 7 सेंटीमीटर है, ध्यान से देखना। हाँ, ये है पी, ये है क्यू, ये है आर, हाँ ये 7 सेंटीमीटर है, <coughs> ये 90 है, और इसको हम बनाए 4 सेंटीमीटर और इसको बना दें यहाँ पे 4 सेंटीमीटर। क्या ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है? बिल्कुल है। ये ऐसे रखा था, इसको पलट के ऐसे रख दो, क्या ही दिक्कत है, ठीक है, बिल्कुल है। देखो यहाँ पे राइट एंगल ये 90, ये 90, ठीक है, इसके सामने वाला हाइपोटेनियस, इसके सामने वाला हाइपोटेनियस और साइड, इसके लिए ये साइड हो गया और इसके लिए ये साइड हो गया, क्या ही दिक्कत था, कोई दिक्कत नहीं था। आप समझो हम क्या बता रहे हैं। हाँ, <clears throat> यही इस फिगर को चेंज करके ऐसे भी रखा जा सकता था। ये आपका है Q, ये आपका हो जाएगा P, ये आपका हो जाएगा R, ये 90 था, 90 के सामने वाला 7 और यहाँ पे इसको 4 रख लिया गया, क्या ही दिक्कत था, इसको हल्का टिल्ट कर दिए। अब वही ये 90, इसमें एक राइट एंगल है, इसमें भी एक राइट एंगल है, दो ट्रायंगल की बात हो रही थी। हाँ, इसमें 90 के सामने वाला हाइपोटेनियस 7, 90 के सामने वाला हाइपोटेनियस 7 है। अब जो एक साइड है 4, इसमें भी एक साइड 4 है। नेमिंग कैसे करेंगे इसमें, 90 से ही शुरू कर लो, 90 से शुरू करो, यानी कि B इधर से घूम जाओ या इधर से घूम जाओ, A C B A C, इसमें भी 90 शुरू करो, Q पर घूमोगे किधर से, हाँ घूमोगे किधर से, यहाँ पे इस साइड से 4 7 की तरफ चल रहे हैं, तो मतलब ये 4 था, 4 से 7 की तरफ चल रहे हैं, तो ये 4 है, 4 से 7 की तरफ, यानी कि Q P R, Q P R, triangle triangle, ये क्या कॉन्ग्रुएंट। क्लियर हो? इतने नियम कानून अगर आपको आ गए बहुत अच्छे से तब तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर नहीं आए तब तो खैर कोई बात ही नहीं है, ठीक है। आपको इसको बहुत देखना होगा, अच्छे से देखना होगा और प्रैक्टिस करते रहना होगा। चलिए इसके अलावा कुछ सवाल आपको बोर्ड पे दिए जा रहे हैं, ठीक है, जिनमें से आप बताओगे क्या ये कॉन्ग्रुएंट है या नहीं, और अगर आप इसको देख के बता सकते हो तो बहुत अच्छी बात, इसका मतलब आपका दिमाग कुछ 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 ग्रैप्स कर रहा है। और अगर नहीं बता सकते हो तो इसको फिर से देखो, अगर समझने में कहीं परेशानी या मेरी लैंग्वेज पकड़ने में परेशानी तो 2-4 दिन में आप इसको भी क्या करोगे, पकड़ लोगे, ठीक है, क्योंकि मेरी आदत ऐसी है, आप मेरे साथ रहोगे आपकी आदत भी क्या होगी, ऐसे हो जाएगी। क्वेश्चन आपको बोर्ड पे दिए जा रहे हैं, बस 2 मिनट में। चलिए बच्चों सवाल बोर्ड पे है, आप ये देखो कौन से पेयर ऑफ ट्रायंगल्स क्या है कॉन्ग्रुएंट है, अगर वो कॉन्ग्रुएंट है तो उनका जो नेमिंग है, नामकरण है, वो भी आपको करना है, ठीक है। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1 यहां से देखते हैं। देखो इस ट्रायंगल में ये 4 है, ये 4 है, ठीक है, ये 8 सेंटीमीटर, ये 8 सेंटीमीटर है, ये 7 है, ये 7 है, मतलब इसका एक साइड इसके एक साइड के बराबर है, इसका अगला इसके अगले के बराबर है, इसका अगला इसके अगले के बराबर है। तो साइड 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 से आपको समझ में आ गया, यहाँ पे साइड साइड और साइड का खेला है, ठीक है। तो नेमिंग करना है, नेमिंग, अच्छा साइड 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 से क्या होता है, कॉन्ग्रुएंट होता है, लेकिन कौन सा ट्रायंगल किस ट्रायंगल के बराबर कैसे करोगे, तो AB के बाद BC पे आया, मतलब 4 के बाद 8 पे आया, तो ऐसे घूम जाओ ना, ट्रायंगल क्या है ABC congruent, 4 के बाद 8 पे, तो 4 के बाद 8 पे यहां से RPQ, RPQ, ठीक है, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। आगे सुनो, देखो ये 90 है, ये 90, अच्छा 90 वाला राइट एंगल हाइपोटेनियस साइड वाला हो जाता है ना, ठीक है। 90 के जस्ट सामने हाइपोटेनियस 6, 90 के जस्ट सामने हाइपोटेनियस 6, एक साइड 2, एक साइड 2, ठीक है, यानी कि ये तो हो गया RHS से, लेकिन नेमिंग कैसे करोगे, तो ऐसे घूम जाओ ABC, हाँ, यानी कि triangle ABC congruent AB, यानी कि 2 2 2 यहाँ है, 2 के बाद तुम इस साइड पे आए हो जहां कोई वैल्यू नहीं दिया होगा, तो 2 के बाद इस साइड पे जाओगे जहां कोई वैल्यू नहीं दिया, यानी कि QRP, यानी कि ट्रायंगल क्या हो जाएगा QRP, ठीक है, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे बात कर लेते हैं, ध्यान से सुनो, ये एंगल 70, ये एंगल 70, ये 30, ये 30, अब दो एंगल के बीच का साइड, दो एंगल के बीच का साइड, यानी कि एंगल साइड एंगल, यानी कि ये वाला हो गया एंगल साइड एंगल। तो क्या लिखोगे नेमिंग, नेमिंग कैसे करोगे, ACB लिख लो यहीं पे, triangle ACB congruent A के बराबर क्या था RQP, यानी कि RQP, ठीक है। इसमें ध्यान से देखो, ये एंगल 60, ये 60, ये साइड, एंगल एंगल साइड, अच्छा ये एंगल 60, ये एंगल 60 और उसके बाद साइड, यानी कि एंगल एंगल साइड से, ठीक है। आपके पास ध्यान से देखो, ये ये यानी कि ये आपका हो गया, यहाँ पे लिख दे रहे हैं ABC congruent, ठीक है, PQR triangle PQR, ठीक है, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो ये साइड इस साइड के बराबर है, ये साइड इस साइड के बराबर है, ठीक है, और ये वाला साइड इस साइड के बराबर है, देख लो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यानी कि side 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 से ये दोनों ट्रायंगल क्या हो गया, कॉन्ग्रुएंट हो गया, इसका नाम आप लिख लेना, ठीक है। आपको क्वेश्चन समझ में आया और नहीं आया, ठीक है, अगर जैसा भी है आप इसका कमेंट करके आप हमको बताओगे, ठीक है। कोई दिक्कत अगर यहाँ तक होगी तो आप इसको बताओगे, क्योंकि ये बेसिक कॉन्सेप्ट है जो कि आपके लिए बहुत जरूरी है, आपका क्लियर होना बहुत जरूरी है। अब जो हमारा सवाल बनेगा वो हम लोग हमारा सवाल बनेगा चैप्टर 9 से, ठीक है, ट्रायंगल से, कॉन्ग्रुएंसी ऑफ ट्रायंगल से, आपके सिलेबस से, जिसमें भी हम बड़ा धीरे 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 एक एक करके स्टेप टू स्टेप क्या करेंगे, बताते जाएंगे। ये जस्ट एक फास्ट फॉरवर्ड आप बोल सकते हो इंट्रोडक्शन था। तब तक के लिए ऑल the best. हमारा जो सीरीज है ये कल के क्लास से क्या होगा, चालू हो जाएगा, और अप टू डेट रहो, ठीक है, क्योंकि जैसे 10 का कवर किया गया उसी तरीके से 9 का भी कवर कर दिया जाएगा। तब तक के लिए all the best, Radhe Radhe, जय।